क्या होता है जब एक साइंटिस्ट गलती से भविष्य में टाइम ट्रैवल कर जाता है, मगर अब यहाँ वो पता है कि उसकी लाइफ पूरी तरह से बादल चुकी है, जहाँ उसकी पूरी फैमिली मेरी गई, जिनके मर्डर का इल्ज़ाम अब इसके सर पर है। अब क्या वो साइंटिस्ट फिर से टाइम ट्रैवल करके अपने भविष्य को बादल पाएगा और अपने परिवार को करने से बच्चा पाएगा, यहाँ फिर टाइम के इस पैराडॉक्स में ही फैंस कर रह जाएगा। चलिए शुरू से जानते हैं। कहानी की शुरुआत एक लैब से होती है, जहाँ एक साइंटिस्ट एथन अपनी एक असिस्टेंट कल के साथ अभी एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है। अभी एथन ने एक नई टेलीपोर्टेशन डिवाइस की खोज की है, जिसके जारी वे किसी भी जीव को एक पोर्टल से दूसरे जगह पर टेलीपोर्ट कर सकते हैं। बस इसके लिए उन्हें उससे जीव में एक ट्रैक्टर नमक लिक्विड इंजेक्टर करना पड़ता है और आप दोनों पहले बार इस टेलीपोर्टेशन मशीन को चार्ली नमक एक लोग पर इस्तेमाल कर रहे हैं। आज तेईस अगस्त का दिन है, जो कि आगे की पूरी कहानी में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसे याद रखिएगा। अब सीरियल चार्ली में ट्रैक्टर नाम का फ्लड इंजेक्टर करती है और उसे एक चेम्बर में बैठा देती है। अब एथन मशीन को शुरू करता है और देखते ही देखते हैं चार्ली अब अपने चेम्बर से गायब हो चुका था। दोनों खुश थे कि उनके एक्सपेरिमेंट का पहले पार्ट सफल रहा है, मगर उन्हें झटका तब लगता है द्रव्य पाते हैं कि अब चार्ली दूसरे रिसीव चेम्बर में वापसी नहीं आया है, तो वो टेलीपोर्ट होकर गया कहाँ, और बिना रिजर्विंग चेम्बर के वह कहानी और टेलीपोर्ट भी नहीं हो सकता। दोनों ही जल्दी से सब कुछ फिर से टेस्ट करते हैं, मगर उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि उनसे गलती कहाँ हो रही है और चार्ली टेलीफोन होने के बाद वापस क्यों नहीं आया। अब दोनों इथेनॉल तेल अपने अपने घर जाते हैं। यहाँ एथन की फैमिली में उसकी एक वाइफ टिप्पणी माँ स्टेला और एक बहन फियोना है, और आज शाम को ही एथन की माँ की बर्थडे पार्टी भी होने वाली है, तो वह उसे जल्दी शाम को फ्री रहने को कहती है। अब उन्हें के बर्थडे के लिए धन एक शॉप से वाइन खरीदना है और बाहर आता है, मगर बाहर आते ही कोई अनजान आदमी उसे टकरा जाता है और उसकी वाइन गिर गई, टूट जाती है। अब एथन को उसका चेहरा दिखाई नहीं दिया कि वो कौन था। अब जिसने एथन को टक्कर मारी है वो कौन था, वो एक सरप्राइज है जिसके बारे में हमें कहानी में आगे पता चलेगा। अभी ठंड फिर से लैब जाता है और मशीन को टेस्ट करने लगता है और सरप्राइजिंग अब उसे एक्सपेरिमेंट के पूरे पांच घंटे बाद चार्ली फिर से रिसीविंग चेंबर में ए गया था। एथन उसे देख खुश था कि उसका टेलीपोर्टेशन डिवाइस कम कर गया, मगर वो पांच घंटे बाद क्यों आया इसका पता लगाने का अब एक ही रास्ता बच्चा था, खुद पर ही इस मशीन से एक्सपेरिमेंट करना। अपनी असिस्टेंट के आई बिना ही पहले वही ट्राई कर लिक्विड खुद में इंजेक्टर कर लेट है और फिर मशीन को ऑन कर देता है और कुछ ही पाल में अब वो खुद को रिसीविंग चेंबर में पता है, मगर अब शॉकिंगली पूरी ग रही थी जहां सब कुछ कर किया गया था। ये ठंड समझ नहीं का रहा था कि कुछ मिनट्स के अंदर ये जगह इतनी कैसे बादल गई। यहाँ वो बाहर देखने जाता है जहां बाहर एक गार्डन बैठा था और वो ये कहकर एथन का पीछा करने लगता है कि ये जगह है एक बड़ी टेक कंपनी की प्राइवेट प्रॉपर्टी है, तो कोई भी यह नहीं आ सकता। एथन किसी तरह से वहां से भगत है, उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी प्राइवेट लैब किसी और कंपनी की प्राइवेट प्रॉपर्टी कैसे हो सकती है। हम जल्दी से अपने घर पहुंचता है, मगर अब सरप्राइजिंग यहाँ भी वो पता है कि उसका घर बाइक चुका है और यहाँ पर कोई नहीं है, लेकिन यहाँ से जल्दी से अपनी असिस्टेंट सीला के पास उसके घर पहुंचता है, मगर अब तेल उसे देख चौंक जाती है और हैरानी से कहती है कि तुम अब तक कहाँ छुपी हुए थे और और पुलिस से कैसे बच्चे। अब एथन कहता है कि वो पहले से कंफ्यूजन में है कि उसके आसपास ये क्या हो रहा है, सब कुछ शुरू से बताना होगा। और यहाँ कहानी का सबसे बड़ा ट्वीट आता है कल के अनुसार अब एथन पूरे छह महीने फ्यूचर में Time Travel करके ए गया है, यानी कि जो मशीन उसने बनाई थी वो टेलीपोर्टेशन तो करती है मगर समय में ए गई या पीछे, यानी कि वो एक Time Travel मशीन है। लेकिन ईंधन का भविष्य इतना खराब हो गया उसने भी नहीं सोचा था। पहले उसकी लाइफ पर किसी प्राइवेट कंपनी ने कब्ज कर लिया, उसका घर बाइक चुका है। यहाँ तेल बताती है कि एथन की माँ अभी कॉम में है और उसे पुलिस भी पिछले छह महीना से ढूंढ रही है। अभी उनको पुलिस क्यों ढूंढ रही है ये पूछने पर जो कल उसे बताती है, एथन सुनकर पूरी तरह से अंदर से हिल जाता है। दरअसल पूरे छह महीने पहले जी दिन इंटरनेट Time Travel किया, यानी कि तेईस अगस्त का दिन। इस दिन शाम को एथन की पत्नी और बहन दोनों का खून हो गया और फिर इस दिन से गायब है। तो पुलिस को लगता है कि इसने उन्हें मारा होगा, उसकी और पत्नी दोनों मारे जा चुके हैं, मगर उसे पता करना था कि उनके साथ क्या हुआ। तो अब वे कहाँ मारे गए वह लोकेशन न्यूज में ढूंढ कर एथन वहीं पहुंचता है जहाँ ये एक खाली फैक्ट्री थी, मगर तभी वहां पुलिस से जाती है और उसे अरेस्ट कर लेती है। अब इन्वेस्टिगेशन में पुलिस पाती है कि जिन हथियारों से दोनों का मर्डर हुआ उन पर एथन के फिंगरप्रिंट्स नहीं है, मगर वो अभी तक कहाँ गया था और क्या इसने तो किसी और से उनका मर्डर नहीं करवाया। पॉलिसी यही सब उससे पूछने लगती है। अब एथन खुद नहीं जानता था कि उनकी जान कैसे गई, तो वो पुलिस को भला क्या बता पता। मगर तभी एक लॉयर आता है और जमानत पर एथन को चुड़ा लेट है। अब एथन तो इस लॉयर तक को नहीं जानता, मगर अब वो पता है कि उसे रूबिको इंटरनेशनल नमक किसी प्राइवेट कंपनी ने भेजो है। वो अब इस कंपनी के कुछ गुंडे मिथुन को स्टेशन के बाहर से ही उठा लेते हैं और उसे बताते हैं कि उन्होंने उसे जान से करने के लिए ही पुलिस से छुड़वाया है, है यहाँ किसी तरह से उनसे बचकर भगत है और अब उसे पता था कि उसे वापस से अपने समय में जाना होगा, तो वो फिर से अपनी लाइफ पहुंचता है और गार्डन से बसे हुए किसी तरह से उनके आने से पहले फिर से Time Travel कर जाता है और पाल भर में ही वो फिर से तेईस अगस्त के दिन पहुंच जाता है। जी दिन शाम को उसकी पत्नी और बहन दोनों की जान जान वाली है, तो उसके पास सिर्फ कुछ ही घंटे बच्चे हैं उन्हें बचाने के लिए। मगर तभी लैब में इस समय का एथन आता है जो कि अभी भी उसे दो चाली के आने का वेट कर रहा है। यहाँ आप चूंकि इस टाइम में दो दो एथन है तो छह महीने बाद वाले एथन को अब हम एथन टू कहेंगे। यहाँ एथन टू पहले फूल से मिलता है और इस कंपनी के बारे में सब जानकारी है जताने को कहता है, जिसका नाम रूबिकॉन इंटरनेशनल है। दरअसल पहले इस कंपनी के लिए कम करता था मगर फिर उसने उसे छोड़ दिया, लेकिन अब टाइम मशीन से उनको पता है कि वह कंपनी भविष्य में उसकी ला पर कब्जा कर लगी और यह छानबीन से वह पता है पूरी। दरअसल रूबिकॉन कंपनी सभी ऐसे साइंटिस्ट को मारकर यह उन्हें फंसाकर उनके इन्वेंशंस को अपना बताकर काफी पैसे काम रही है, यानी कि इस बार भी एथन के इस नए एक्सपेरिमेंट को हथियाना के लिए उसे ही उसकी पत्नी और उसकी बहन के खून में फंसे वाले हैं। ईंधन को जल्दी से अपनी फैमिली को उसे कंपनी के गुरों से बचाना होगा, लेकिन ईंधन के इसमें एक्सपेरिमेंट की खबर उसे कंपनी तक पहुंची कैसी है, क्योंकि इसी तो सिर्फ कल और एथन की फैमिली ही जानती है, तो इसके बारे में उन्हें बताया किसने, आप इन सब के पीछे कौन है हमें थोड़ी ही डर में पता चलेगा। अब एथन भागते हुए अपनी वाइफ को फोन भी करता है, मगर उसका फोन लगातार बैंड रहा था, सो वो पहले अपनी बहन को बचाने के लिए उसके घर पहुंचता है, लेकिन यहाँ पहले से उसे कोई करने के लिए आया हुआ था और वो एथन पर भी अटैक करता है, मगर किसी तरह से उसे बेहोश करके अपने घरे जाता है और अपनी माँ और बहन को सब समझता है कि उनकी जान खतरे में है, तो उन्हें चौकन्ना रहना होगा, लेकिन उसकी पत्नी टिप्पणी का फोन अभी बैंड रहा था तो बाकी दोनों को घर पर ही रहने का कहकर अपनी पत्नी को लेने वो उसकी ऑफिस डेन लगता है। लेकिन अब उसके ऑफिस के बाहर ही फिर से इस कंपनी के लोग ईशान को उठा लेते हैं और अपने साथ ले जाते हैं। अब यहाँ एथन से मिलने के लिए इस प्राइवेट लैब का ओनर रोमन आता है और कहता है कि उनकी कई दोनों से एथन की नई इन्वेंशन पर नजर थी। पूर्वी उसे टेलीपोर्टेशन डिवाइस को अपना बताकर काफी पैसे कमाने वाले हैं, हालांकि उन्हें अभी तक पता नहीं है कि दरअसल वो एक टाइम मशीन है। तो रोमन यहाँ कहता है कि उसकी यहाँ से जाते ही उसके आदमी एथन को यही जान से मार देंगे और फिर उसकी बहन और पत्नी को भी मार देंगे, जिससे सबको लगेगा कि इतने उन्हें मारकर खुद की भी जान ले ली है। अब यहाँ से सब कुछ वैसा ही हो रहा था जैसा कि हमने भविष्य में देखा था, लेकिन इस बार इस भविष्य को बदलना चाहता था। तो सबसे पहले रोमन के वहां से जाते ही वो एक गार्डन को उलझाकर वहां से भाग निकलता है और दोनों का अर्थ उसका पीछा करने लगता है और यही भागते हुए एथन की टक्कर अपने पेस्ट वर्जन से लगती है जो कि अभी वही लेकर आ रहा था और यह वही सीन था जो कि कहानी के शुरू में हमने देखा था। जान के वो टक्कर करने वाला कोई और नहीं एथन का ही फ्यूचर वर्जन था। अब एथन किसी तरह से दोनों का अर्थ को चकमा तो दे देता है, मगर जैसे ही वो अपने घर जान लगता है तभी उसके पीछे से कोई उसके सर पर मारकर इस बेहोश कर देता है। अब एथन को बेहोश किसने किया ये हमें आगे पता चलेगा। अब कई घंटा भारत एथन की आंख खोल है, जहां वह पता है कि अब कई घंटे बीत चुके हैं और वह अब तक बेहोश था। तो अपनी वाइफ को बचाने के लिए, क्योंकि उसे भविष्य से पहले से पता था कि वो कहाँ करने वाली फिल्म, जल्दी से वही पहुंचता है, लेकिन वहां पहुंचने पर उसे जो दिखाई देता है उसे उसकी होश उड़ जाते हैं। तो रख लो वहां पहले से ही मिथुन का एक और वर्जन मौजूद था जो कि उसकी पत्नी की लाश के पास बैठा है और पूरी तरह से खून में लाजपत है। एथन हैरानी में था कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो वो जल्दी से वहां से फिर से अपनी लैबे जाता है, कहां से वो फिर से कुछ और घंटे पांच मिनट Time Travel करने लगता है, क्योंकि इधर नहीं चाहता है कि उसकी पत्नी की जान चाहे और वो कैसे भी करके भविष्य को बदलना चाहता है। अब क्योंकि धन इसी दिन में कुछ घंटे पहले आया है तो अब उसके इसी दिन में पहले से दो और वर्जन मौजूद है, तो आप उसे हम इसे एथन तीन कहेंगे। यहाँ एथन को क्योंकि सब कुछ पता है तो वो पहले तू के पास जाता है जो कि उन्हें दो गार्डन से बचकर भाग रहा है और ये इसके कुछ घंटा पहले का वर्जन है। अब मुझे बेहोश कर देता है और यही हमने कहानी में उसे डर पहले देखा था, यानी तू को इसके फ्यूचर विर्ग ने बेहोश किया था। अब एथन थी घर ले जाता है और उसे बेहोशी का इंजेक्शन देकर इस बार पहले ही इस फैक्ट्री पहुंच जाता है, जहां कुछ ही डर बाद उनकी पत्नी की जॉन चने वाली है। लेकिन यहाँ एथन के सामने बहुत बड़ा राज खुलना है। दरअसल इस प्राइवेट लैब के मालिक ने एथन की पत्नी टिप्पणी को एक चेयर से बंद रखा था और ऐसा करने में उसका साथ एथन की बहन फू उन्होंने दिया है। विठान हैरान था कि उसकी बहन फियोना भला ऐसा क्यों कर रही है, जहां फिना अब उसे बताना शुरू करती है कि दरअसल उसे पैसों की बहुत जरूर है, क्योंकि हाल ही में एक गैम्बलिंग के दौरान वो काफी सारे पैसे हार गई, जिसके बाद इस प्राइवेट लैब के मालिक ने उसे कांटेक्ट किया, जिससे उन्हें उसके भाई की लेटेस्ट इन्वेंशन के बारे में पता चला। तो दोनों ने सौदा किया, जिसके बदले में भी उसे काफी सारे पैसे देंगे और इसी के लिए फू उन्होंने उनका साथ दिया है।
एथन हैरान था कि इसकी बहन ने उसे इतना बड़ा धोखा दिया और वह उसे वह रुकने को कहता है, मगर तभी होना एथन की पत्नी को ही उसकी आंखों के सामने गली मार देती है और कहती है कि उसे तो बस बहुत बड़े पैसे चाहिए, लेकिन तभी पीछे से रोमन भी अब फियोना को गली मार देता है और कहता है कि उन्होंने तो बस एथन की इन्वेंशन तक पहुंचने के लिए उसका इस्तेमाल किया और भी कोई सबूत नहीं छोड़ सकते। तो अब दोनों की मौत का इल्जाम एथन पर आने वाला है कि उसने ही इन दोनों को मारकर खुद की भी जान ले ली और ये कहकर रोमन गॉड से कहता है कि भी एथन को भी जान से मार दे, वही इतना पूरी तरह से टूट चुका था, वह शकर भी कुछ नहीं बादल पाया और अब गार्डन उसे भी मार देंगे। लेकिन जैसे ही वो उसे करने वाला था कि घायल टिफनी एक गन पर अटैक करती है जिसमें वह तो मेरी जाती है मगर अपनी रसिया खोलकर ले लेट है और सब गार्डन को मार डालता है, मगर अब सिर्फ वही बताता उसकी पत्नी और बहन दोनों मार चुकी थी और तभी वहां पेस्ट वर्जन आता है। वह ठीक इसी सीन को हम कहानी में कुछ डर पहले देख चुके हैं। तो पहले की तरह वह फिर से Time Travel करने के लिए बहुत ही भाग जाता है, लेकिन एथन तीन आप समझ चुका था कि वो चाहे कितना भी Time Travel कर ले वो कुछ नहीं बदल सकता, जो होना है वो तो होकर ही रहेगा। और इतने सारे Time Travel के बाद भी वो अपनी पत्नी और बहन दोनों में से किसी को नहीं बचा पाया। तो वो अब डिसाइड करता है कि क्योंकि इस पर दोनों के ही खून का इल्जाम लगेगा तो अब वो भविष्य में बहुत ज्यादा साल आगे Time Travel करके चला जाएगा और वहीं से अपने जीवन की एक नई शुरुआत करेगा। और यहाँ से एथन Time Travel मशीन को शुरू कर देता है और इसी के साथ यह कहानी यही खत्म हो जाती है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जैन। Thank you.